तो जारखन हाई कोट से टेट पास पारा सिक्षकों को जटका लगा देखें हाई कोट से जुड़ी एक और का मज़म लगाता है अब यह जटका लगा है अब यह जटका लगा किसे तो टेट पास सिक्षकों को जटका लगा है कोट ने समायोजन से जुड़े मामले पर अपना फैसला सुनाया है मुकिनाइदीस डॉक्टर अविरंजन की कंपेट ने पारा सिक्षकों की आजका को खारिज कर दिया है क्यों किया है इसके लिए इस रिपोर्ट को आप देखिए जारखन हाई कोट ने टेट पास पारा सिक्षकों के समायोजन से जुड़े मामले पर सुक्रवार को अपना फैसला सुना दिया है हाई कोट ने अपना फैसला सुनाते हुए पारा सिक्षकों के याचिका खारिश कर दी है हाई कोट के इस फैसले से पारा सिक्षकों को बड़ा जटका लगा है दोने पक्षों की ओर से सुनवाई पूरी होने के बाद पहले अदालत ने इस मामले में अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था जरखन हाई कोट के मुख्य नायदिस डॉक्टर रभी रंजन और नायदिस सुजीत नाराएन प्रशाद की अदालत ने इस पूरे मामले की सुनवाई की है कि पारा सिच्छक मामले में आज मामला मुख्य नयमूर्थी डॉक्टर रभी रंजन एवं नयमूर्थी सुजीत नाराइन प्रशाद की खंटपीट में मामला सुचिवत था आज उसमें फैसला आ गया है और उसको एक सिरे से माननी है खंटपीट ने इसे खारीच किया है और किसी प्रकार का अन्य राज्यों के तर्ज पर जो मांग की गई थी इस समान वेतन का वो उसको रद कर दिया गया है और इसे नहीं माना गया है और किसी प्रकार का इसमें रहाद देने से इंकार किया है पारा सिक्षकों ने देश के अन्य राज्यों की तर्ज पर समान काम के बदले समान वेतन की मांग की थी साथी साथ समायोजित करने को लेकर याचिका भी तायर की थी फिलाल पारा सिक्षकों को जटका लगा है पार्ति सुनील ने कहा है कि पूरक आदेश आने के बाद सर्वोश नयाले जाने का फैसला लेंगे जज्मेंट आया है उसमें all petition rejected लिखा हुआ है अब पूरी जज्मेंट पढ़ा जाएगा उसमें क्या लिखा हुआ है इसके बाद हम लोग आगे का रास्ता पताय करेंगे कि सुप्रीम कोट जाएंगे या नहीं जाएंगे पारा सिक्षकों की याचिका को भले ही हाई कोट ने रद कर दिया हो लेकिन पारा सिक्षकों के पास अभी भी सर्वोच नयाले का रास्ता साफ है अब देखना है कि हाई कोट के फैसले के खिलाब पारा सिक्षक सुप्रीम कोट जाते हैं या फिर फैसले को सुईकार कर लेते हैं न्यूज 11 भारत के लिए रांची से आयूश चोहान की रिपोर्ट